एक और बेहतरीन खबर आप सभी के लिए, पावर ग्रिड कंपनी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है एंड ये ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पर ये नोटिफिकेशन निकाली गई है। फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है, फुल टाइम परमानेंट सरकारी नौकरी आपकी रहने वाली है। सीटीसी भी अच्छी प्रोवाइड करते हैं, 18 लाख पर एनम की सीटीसी रहती है, जहां पर इनके ओर से कोई रिटन टेस्ट नहीं होता है, सीधा ग्रुप डिस्कशन एंड इंटरव्यू के बेसिस पर सिलेक्शन होता है, क्योंकि गेट के बेसिस पर यहाँ पर शॉर्टलिस्टिंग की जाती है। तो उसी के बारे में आज मैं आपको बताने आया हूँ कि यहाँ पर नई नोटिफिकेशन निकली है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, recruitment of engineering trainee 2023 through GATE 2023 score. अब अगर डिटेल में बात करें तो कुछ चौंकाने वाली बातें तो यहाँ पर सामने नहीं आई है, क्योंकि पावर ग्रिड की जो हिस्ट्री रही है उस हिसाब से ही उन्होंने यहाँ पर रिपीट किया है। जैसे पावर ग्रिड एक महारत्ना पीएससी कंपनी है, which is government of India enterprise, तो सरकारी नौकरी आपकी रहने वाली है, जहां पर चार ब्रांचेस को एलिजिबल किया गया है, electrical, electronics, electronics and telecommunication, civil, computer science, IT. तो रिस्पेक्टिव पेपर कोड यहाँ पर होना चाहिए, जैसे इलेक्ट्रिकल वालों के लिए डबल ई, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए ईसी, सिविल वालों के लिए सीई और यहाँ पर कंप्यूटर्स वा-, वालों के लिए सीएस। अपर एज लिमिट भी 28 इयर्स रखा गया है, गेल के मुकाबले तो ये बढ़िया है। और ईयर ऑफ पासिंग आउट भी यहाँ पर कोई स्पेसिफिक नहीं कहा गया है, यानी कोई भी पास आउट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। फाइनल ईयर वाले बच्चे भी एलिजिबल है, जो फाइनल सेमेस्टर लिख रहे हैं वो भी एलिजिबल है, प्रोवाइडेड आपका जो डिग्री है वो आ जाना चाहिए 14/8/2023 के पहले पहले, ठीक है। और यहाँ पर मिनिमम परसेंटेज भी ठीक रखा गया है, 60% या इक्विवेलेंट सीजीपीए। और यहाँ पर देख सकते हो इलेक्ट्रिकल के अंदर कितने सारे ब्रांचेस को एलिजिबल किया गया है। सिमिलरली इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर बहुत सारे ब्रांचेस को एलिजिबल किया गया है। सिविल के अंदर सिविल, कंप्यूटर साइंस के अंदर कंप्यूटर साइंस या IT भी चल जाएगा, ठीक है। अगर बात करते हैं रिलैक्सेशन के बारे में तो S C, S T, P W D candidates को हमेशा रिलैक्सेशन मिल जाती है फॉर the government companies, तो यहाँ पर भी बताया है, ठीक है। एज लिमिट के बारे में बताया है, फिर वही एप्लीकेशन फीस के बारे में भी है, ठीक है। अच्छा, बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में तो 2023 के गेट का जो स्कोर होगा उसको मेजॉरिटी वेटेज दिया गया है, फिर group discussion and personal interview और फिर आपको नौकरी मिलने वाली है। बात करते हैं परसेंटेजेस के बारे में तो गेट का स्कोर 85% वेटेज रखता है, group discussion 3% and personal interview 12%, ठीक है। तो ये रहा वेटेज के बारे में। अब बात करते हैं कि सर एप्लीकेशन डेट कब से स्टार्ट होगा। वैसे अगर बात करें बेसिक पे के बारे में तो ट्रेनिंग में आपको 40,000 बेसिक पे मिलेगा, उसके साथ साथ डी ए, एच आर ए ये सारे पर्क्स भी मिलेंगे। जैसे ही आपका ट्रेनिंग खत्म हो जाता है तो आपको यहाँ पर फुल टाइम बेसिस पर परमानेंट नौकरी रहेगी, 50,000 आपका बेसिक पे रहेगा, उसके ऊपर आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे। इसलिए सीटीसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, 18 टू 20 लाख के आसपास सीटीसी बन जाती है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पर एप्लीकेशन फीस के बारे में तो एप्लीकेशन फीस 500 रुपीज़ है, बट अगर आप S C, S T, P W D, ex serviceman, departmental candidate हो तो कोई एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है। तो ये ठीक ही मैं कहूँगा, क्योंकि बहुत सारे एप्लीकेशन फीस आपको पता चलेंगे हज़ार रुपये या एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपये के आसपास रहता है, ये हायर एंड पर मैं कह रहा हूँ, बट ये 500 ठीक है, कम नहीं कहूँगा, ठीक है, बट ठीक है, इससे कम भी एप्लीकेशन फीस रहती है बहुत सारे पी एस यूज़ के लिए, और कई तो ऐसी गवर्नमेंट जॉब्स है जहाँ पर एप्लीकेशन फीस मांगते भी नहीं है, ठीक है, जैसे बी I S.
अच्छा, बात करते हैं यहाँ पर कुछ और क्राइटेरियाज के बारे में, तो फिलहाल तो कुछ नहीं कहा गया है, ठीक है। डिटेल नोटिफिकेशन आएगी, नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, बाकी सारी चीज़ें बातें बताई जाएगी। बट कब, 16 जनवरी से online submission of application start हो जाएगा और 18 फरवरी तक ये चलेगा, ठीक है। उसके बाद वो एप्लीकेशन बंद हो जाएगी। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अराउंड टेंथ जनवरी के आसपास एक डिटेल सा नोटिफिकेशन निकाले, कितनी वैकेंसी है, क्या सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही and I hope you are excited for the upcoming GATE 2023। और अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो ऐप की लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Shrenik Jain Study Simplified app को आप डाउनलोड करके वहां से मैथमेटिक्स एंड एप्टीट्यूड पढ़ सकते हो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, up till then take care, bye bye for now, see ya.